हेलो एवरीवन, आज मैं आप लोग के सामने एक ये रिक्वेस्टेड वीडियो था। LKG Class का जो सिलेबस है थ्रू CBSE, देखिए छोटे बच्चों के लिए तो क्या है CBSE, बस होता है पूरा एक प्रॉपर सिलेबस होता है और LKG के बच्चों को क्या-क्या पढ़ाना चाहिए। मैंने कई सारे ऐसे वीडियोस देखे हैं यूट्यूब में, कई सारे पेरेंट्स अपने बच्चों की बुक्स के अकॉर्ड, अपने बच्चों की बुक्स के अकॉर्डिंग या फिर जो उन्हें समझ में आता है उस तरीके से दे देते हैं। तो मैंने आज सोचा एक पूरा प्रिस्क्राइब्ड आपको मैं सिलेबस दूं एक जगह, और ये मैंने अभी आज सिर्फ लिया है English का, मैंने सिर्फ English का ये सिलेबस लिया है। मैं आपको सारे ऐसे इंडिविजुअल सिलेबस दूंगी। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। पहले तो क्या होता है, फर्स्ट जो आ, कुछ दिन होते हैं, चार पांच दिन स्टार्टिंग के LKG Class के, उसमें ए टू जेड रिवाइज होती है, सिर्फ ए टू जेड कैपिटल लेटर्स ये बात कर रहे हैं। Then main इसमें फोकस्ड होता है LKG के बच्चे की जो स्टार्टिंग होती है English की, वो कर्सिव लेटर से होती है। ए टू जेड आपको बच्चे को टीचर हो या पेरेंट्स हो यहाँ से स्टार्ट कराना होता है। अब मैंने ये कुछ पॉइंट्स लिखे हैं जिसमें कर्सिव लेटर में क्या-क्या आना चाहिए। आइडेंटिफिकेशन का मीन्स होता है कि जैसे मैं अगर एक प्रॉपर इसी में बताती हूँ मैं आपको। आइडेंटिफिकेशन का मीनिंग होता है कि बच्चा ये रिकॉग्नाइज करने लगे कि अभी सिर्फ समझना ये ई ए है, ये बी है, ये सी है, इस तरीके से वो सिर्फ अल्फाबेट रिकॉग्नाइज करे। राइटिंग मीन्स वो इनको लिखने लगे, मीन्स बच्चे को पूरा ए टू जेड लिखना आना चाहिए। नेक्स्ट इसी के सिलेबस में आता है object related to each other. ये अल्फाबेट की बात हो रही है। जैसे अगर हम एप्पल, तो जैसे एप्पल है तो उसका जो स्टार्टिंग वर्ड होगा वो ये ए होगा। कैप की बात करेंगे तो कैप होगा। इसी तरीके से मैं ये स्कर्ट से ज़्यादा अच्छी नहीं है, एफ होगा। तो बच्चे ये समझने लगे, इसलिए आपको ये ज़रूर से ज़रूर या आप Worksheet बनाइए। मैंने कुछ वीडियोस बनाए हैं तो वो आप उसमें पीछे जाके चेक कर सकते हैं। Then matching capital and small, जैसे कई जगह आपको ऐसा दिया रहेगा ए बी सी और ये इस तरीके से दिया रहेगा, तो बच्चे को वो रिकॉग्नाइज करना होता है कि ये मैचिंग करनी होती है। तो ये इस तरीके सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट इसमें होता है Vowel Sound या उनका PHONIC SOUND। प्लीज मैं आप लोग के रिक्वेस्ट कर रही हूँ कि मैंने ये कुछ वीडियोस बनाए हैं, वो आप जरूर देखिएगा। इसमें क्या होता है, जो वॉवेल्स होते हैं हमारे, पूरा इनका इंट्रोडक्शन आ जाता है।
इंट्रोडक्शन ऐसा वॉवेल नहीं किया जाता है, साउंड की हेल्प से किया जा सकता है। जैसे ए को ए बोलेंगे। तो कुछ मैंने जैसे ए, ए की बात करें, ए आप वीडियोस चेक करेंगे तो समझ में आएगा। जैसे ऐप, एट, एज, इस तरीके के वर्ड होते हैं तो बच्चा समझता है। जैसे आप बोलोगे कैप, मैप, इस तरीके से कुछ वर्ड्स होते हैं, रैट, बैट, तो बच्चा इजीली समझ लेता है। आप प्लीज वो वीडियोस चेक करिएगा। तो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट ये होते हैं Vowel Sound या PHONIC SOUND जो LKG के सिलेबस में होता है और जो मेन English हमारी स्टार्ट करता है। जो नेक्स्ट होता है ज्वाइनिंग 3 लेटर वर्ड्स। मैं आपको अब अभी दिखाती हूँ। ज्वाइनिंग 3 लेटर्स वर्ड होता है, जैसे अगर किसी बच्चे को आपने दिया है, फॉर एग्जाम्पल ये दिया है, यहाँ पे फिल इन द ब्लैंक्स लगा दिया है, यहाँ पे आप यहाँ अल्फाबेट भी लिख सकते हो, तो बच्चा कुछ अपने अकॉर्डिंग उसको जो समझ में आ रहा है कैप लिखेगा, या फिर आपने यहाँ एट लिख दिया है, उसके बाद ये नेक्स्ट उसके सिलेबस में होता है तो वो बी लिखेगा, बैट, इस तरीके से आप आगे का जो लेटर्स हैं, वर्ड्स बनेंगे वो होगा। नेक्स्ट है आर्टिकल बच्चों में आ जाता है सिर्फ ए एंड एन। LKG के सिलेबस में ए एंड एन का ही आता है, दा नहीं होता है, तो प्लीज ये कोशिश करिएगा ए और एन समझाएँगे। और जो इस LKG Class में समझाया जाता है वो इस हिसाब से नहीं समझाया जाता है कि भैया Vowel के आगे ए लगेगा, इसमें एन लगेगा, इस तरीके से थोड़ा सा साउंड के हिसाब से ही बच्चों को आपको समझाना होता है। वो आप बुक्स में देखोगे तो आराम से मिल जाएगा। नेक्स्ट जो इंपॉर्टेंट चीज है जो LKG में आती है एन के बाद, use of this and that. Yes, this and that बच्चा LKG Class में ही स्टार्टिंग करता है। जो सिंगुलर और प्लूरल होता है वो LKG Class में इंट्रोड्यूस होता है वन और मैनी के रूप में। तो आप इसमें बच्चे को वन और मैनी ही बताएँगे, जैसे वन कैप, थ्री कैप्स, तो इस तरीके से बताएँगे। नेक्स्ट LKG के सिलेबस में आता है पोजीशन वर्ड्स, जिसमें आपको बताना होता है इन, ऑन, अंडर, ये तीनों आपको पोजीशन बतानी होती हैं। लास्ट है अपोजिट वर्ड्स। अपोजिट वर्ड्स का भी मैंने वीडियो बनाया है जो एक LKG Class के बच्चे के लिए होता है, तो प्लीज आप उसे चेक करिएगा। तो ये फाइनल जो सिलेबस है, ये जो फाइनल सिलेबस है ये है LKG Class के लिए। अगर आपको इसमें कुछ भी थोड़ा सा भी डाउट है या कुछ समझ में नहीं आ रहा है तो प्लीज आप मेरे को कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइएगा, मेरे से पूछिएगा। बट ये एक English का सिलेबस है LKG Class के लिए। आप, मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में वो लिंक्स दे दूँगी, तो आप वहाँ से वो वीडियोस चेक कर सकते हैं कि बच्चों को कैसे पढ़ाना है। अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब करिए। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ इसे लाइक करिए। नेक्स्ट वीडियो के लिए थैंक यू, बाय बाय।